निवेदन, आप सभी अपना अपना स्थान ग्रहण करें। दो दिवसीय PM Kisan सम्मान सम्मेलन के उद्घाटन अवसर पर हार्दिक स्वागत अभिनंदन माननीय प्रधानमंत्री श्री NarendraModi जी का। साथ ही स्वागत अभिनंदन मंच पर विराजमान माननीय केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण मंत्री भारत सरकार श्री नरेंद्र सिंह तोमर जी का, माननीय केंद्रीय रसायन और उर्वरक मंत्री डॉक्टर मनसुख मांडविया जी का, केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय में राज्य मंत्री माननीय श्री कैलाश चौधरी जी और सुश्री शोभा करंदलाजे जी और केंद्रीय रसायन और उर्वरक मंत्रालय में राज्य मंत्री श्री भगवंत खुबा जी का और यहाँ उपस्थित सभी गणमान्य अतिथियों का, विभूतियों का हम हार्दिक स्वागत अभिनंदन करते हैं। और मैं निवेदन करूंगा केंद्रीय रसायन और उर्वरक मंत्री डॉक्टर मनसुख मांडविया जी से कि वे अपने स्वागत संबोधन के लिए पधारें। माननीय प्रधानमंत्री महोदय का स्वागत, आप सभी का स्वागत करने के लिए डॉक्टर मनसुख मांडविया जी से निवेदन है कि वो पधारें, आप सबका स्वागत करें, अभिनंदन करें आप सभी का।
आज PM Kisan सम्मेलन में हमारे बीच में पधारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री आदरणीय NarendraModi जी, केंद्रीय कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री श्री नरेंद्र सिंह तोमर जी, केंद्र में राज्य मंत्री आदरणीय कैलाश चौधरी जी, आदरणीय शोभा जी, भगवंत खुबा जी, अलग-अलग स्थानों से जुड़े राज्यों के कृषि मंत्रीगण, कृषि मामलों के विशेषज्ञ और मेरे किसान भाइयों एवं बहनों, मैं आज के इस कार्यक्रम में आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। इस कार्यक्रम में प्रधानमंत्री श्री NarendraModi जी का स्वागत करते हुए इंडिया एज का विमोचन भी आज हो रहा है। आदरणीय प्रधानमंत्री जी, इस कार्यक्रम में आपका जुड़ना देश के किसानों के प्रति आपकी प्रतिबद्धता का प्रतीक है। यह दिखता है कि किसानों की जिंदगी बेहतर करने के लिए कैसे आपके नेतृत्व में नए-नए पहल लगातार हो रहे हैं। प्रधानमंत्री जी, जब आपने देश की बागडोर संभाल में नए-नए पहल लगातार हो रहे हैं। प्रधानमंत्री जी, जब आपने देश की बागडोर संभाली थी तो आपने कहा था कि यह सरकार किसानों की सरकार है, यह सरकार गरीबों की सरकार है। आपके 8 साल से अधिक के कार्यकाल में ऐसे कई कदम उठाए गए हैं जिससे अपने देश के किसानों को मजबूती मिली है, देश के किसानों का सशक्तिकरण हुआ है। प्रधानमंत्री जी, कृषि क्षेत्र को लेकर आपने हमेशा टोटल अप्रोच के साथ काम किया है। कृषि में नई टेक्नोलॉजी अपनानी हो, स्मार्ट टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल का बढ़ावा देना हो, या फिर किसानों के उत्पाद को बेहतर बाजार उपलब्ध कराना हो, इन सभी मोर्चों पर आपके नेतृत्व में काफी कार्य हुए हैं। इसलिए एक तरफ भारत का कृषि उत्पादन रिकॉर्ड स्तर पर पहुंचा है, तो दूसरी तरफ किसानों को अपनी उपज के लिए बेहतर और उचित कीमत भी मिल रही है। प्रधानमंत्री जी, आपके कार्यकाल में कृषि को लेकर हो रहे शोध को का भी बढ़ावा मिला है। इसी वजह से भारत दुनिया का पहला ऐसा देश बना जिसने नैनो यूरिया का व्यावसायिक उत्पादन शुरू किया। आज देश के किसान बड़े पैमाने पर नैनो यूरिया का इस्तेमाल कर रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ आपकी अपील पर पूरे देश में प्राकृतिक खेती के प्रति भी किसानों का रुझान बढ़ रहा है। रासायनिक उर्वरक के संतुलित उपयोग को लेकर भी किसानों में जागरूकता का स्तर लगातार बढ़ रहा है। आदरणीय प्रधानमंत्री जी, आपके कम, कर कमलों से आज 600 प्रधानमंत्री किसान समृद्धि केंद्रों का भी उद्घाटन हो रहा है। ये किसानों को कई तरह से सशक्त करेंगे। एक तरफ तो ये मॉडल फर्टिलाइजर रिटेल शॉप्स के तौर पर काम करेंगे, तो साथ में ही यहाँ अलग-अलग एग्रो इनपुट्स भी किसानों को उपलब्ध कराए जाएंगे। इसके अतिरिक्त सरकारी योजनाओं की जानकारियां, इन योजनाओं के लिए आवेदन प्रक्रिया, फसलों की गुड प्रैक्टिसेस, अलग-अलग मंडियों के भाव की जानकारियां, सॉइल टेस्टिंग फैसिलिटी आदि भी यहाँ एक ही छत के नीचे किसानों को उपलब्ध कराई जाएगी। ये केंद्र किसानों की खेती किसानी संबंधित जानकारियां और सुविधाओं के लिए वन स्टॉप शॉप के तौर पर काम करेंगे। आदरणीय प्रधानमंत्री जी, आज आप और किसान खुशहाल रहे। इस अवसर पर मैं एक बार फिर आप सभी का हार्दिक हार्दिक स्वागत करता हूं। धन्यवाद।
बहुत बहुत आभार माननीय डॉक्टर मनसुख मांडविया जी का। दिव्य सज्जनों, कृषि क्षेत्र और किसानों की समृद्धि तथा कल्याण के लिए माननीय प्रधानमंत्री महोदय का जो विजन है उसे धरातल पर उतारने के लिए कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय भारत सरकार माननीय श्री नरेंद्र सिंह तोमर जी के नेतृत्व में पूरी प्रतिबद्धता के साथ लगातार आगे बढ़ रहा है, बिना थके बिना रुके। महोदय, आपकी प्रेरणा से आज का यह आयोजन भी हमारे उन्हीं प्रयासों का एक पड़ाव है। इस अवसर
की अपील करता हूं, हम स्वागत करें, अभिनंदन करें। बहुत बहुत धन्यवाद। भारत माता जिंदाबाद।
बहुत बहुत आभार माननीय श्री नरेंद्र सिंह तोमर जी का। देवियों सज्जनों, दो दिवसीय प्रधानमंत्री किसान सम्मान सम्मेलन में आज यहाँ एग्री स्टार्टअप कॉन्क्लेव और प्रदर्शनी का शुभारंभ हुआ है। वहीं अब माननीय प्रधानमंत्री महोदय PM Kisan सम्मान करेंगे, जिसमें देश के करोड़ों किसानों के बैंक खातों में सोलह हजार करोड़ रुपए की राशि डीबीटी के माध्यम से जमा होगी। मैं निवेदन करूंगा माननीय प्रधानमंत्री महोदय से कि वे रिमोट का बटन दबाकर PM Kisan samman nidhi की।
आज आठ हज़ार करोड़ किसान भाइयों के बैंक खाते में जो है डीबीटी के माध्यम से सीधा पैसा उनके बैंक खाते में ट्रांसफ़र हो गया। अगर आप भी किसान हैं और PM Kisan Samman Nidhi Yojana की पंद्रहवीं instalment का इंतज़ार कर रहे हैं तो किसान भाइयों वो इंतज़ार अब आपका खत्म होने वाला है, क्योंकि आपको हम यहाँ पे बता दें आपकी जानकारी के लिए PM Kisan Samman Nidhi Yojana में अब की बार आठ साल से कृषि बजट जो है वो आठ गुना हो चुका है, जिसमें किसानों को काफ़ी सारा बेनिफिट भी यहाँ पर दिया जा रहा है। और हम आपको बता दें PM Kisan Samman Nidhi Yojana की जो पंद्रहवीं instalment है, जो किसान भाई इंतज़ार कर रहे थे, तो फाइनली वो इंतज़ार अब आपका खत्म होने वाला है, क्योंकि आपको PM Kisan Samman Nidhi Yojana की पंद्रहवीं किस्त के दो हज़ार रुपये या फिर चार हज़ार रुपये आपके बैंक खाते में आ गए होंगे। अगर नहीं आए हैं तो आपको इंतज़ार करना है थोड़ा सा, और उसके बाद में भी आपके बैंक खाते में सीधे पैसे ट्रांसफ़र किए जाएंगे, वो भी डीबीटी के माध्यम से। PM Kisan Samman Nidhi Yojana में करोड़ों किसान भाई अपात्र हैं, उनको पैसा अब की बार नहीं मिलेगा। PM Kisan Samman Nidhi Yojana जो कि पीएम की अहम जो है यहाँ पर है, और यहाँ पर अब की बार जो है उनकी आय भी बढ़ा दी गई है। यहाँ पे हर किसान को छः हज़ार रुपये में जो आय है उसको बढ़ाकर दुगना कर दिया गया है, यानी दो हज़ार रुपये की जगह अब आपको यहाँ पर चार हज़ार रुपये जो हैं आपके बैंक खाते में ट्रांसफ़र हो चुके होंगे। अगर आपने देखा नहीं है तो आप अपना स्टेटस जाकर भी चेक कर सकते हैं। PM Kisan Samman Nidhi Yojana की पंद्रहवीं instalment करोड़ों किसान भाइयों को बेसब्री से इंतजार था, अब तो इंतजार खत्म हो चुका है। किसान भाइयों आपके लिए PM Kisan Samman Nidhi Yojana को लेके जो भी कंफ्यूजन था, अब सारा कंफ्यूजन आपका खत्म हो चुका होगा, क्योंकि हम आपको बता दें PM Kisan Samman Nidhi Yojana की पंद्रहवीं instalment किसानों के बैंक खाते में ट्रांसफर होने की पूरी संभावना है, और अगर जिनको नहीं मिला है तो उनको पंद्रह नवंबर 2023 तक सारा पैसा उनके खाते में आ जाएगा। यहाँ पर हम आपको बता दें एक लाख साठ हजार करोड़ से अधिक सम्मान निधि जो है वो किसानों के खाते में जा चुकी है।
और यहाँ पर बड़ा अपडेट और भी निकल कर आ रहा है। किसान भाइयों, जैसे कि हम आपको बता दें, PM Kisan Samman Nidhi योजना दुनिया भर की सबसे बड़ी योजना डीबीटी योजना है, जिसके तहत किसानों को हर साल छः हज़ार रुपये को बढ़ाकर अब बारह हज़ार रुपये होने वाले हैं, जिससे किसानों के बैंक खाते में अब सीधे दो हज़ार की जगह चार हज़ार रुपये जो है उनके बैंक खाते में ट्रांसफ़र होंगे। और यहाँ पर हम आपको बता दें, आप अपना मोबाइल ऐप के ज़रिए भी आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं कि आपको पैसा मिला है या नहीं मिला है, या फिर हेल्पलाइन नंबर पर भी जाकर भी आप संपर्क कर सकते हैं, जिस पे आप पूछ सकते हैं कि आपको पैसा रिसीव हुआ है या नहीं हुआ है, क्या प्रॉब्लम आपको रही है। यहाँ पर हम आपको बता दें, PM Kisan Samman Nidhi योजना के तहत करोड़ों किसान भाइयों के बैंक खाते में पैसा जमा कर दिया गया है। बाकी जो चार करोड़ किसान भाई आपकी बार रह जाएंगे जिनको पैसा बिल्कुल भी नहीं मिला होगा। तो ऐसे में आपकी जानकारी को हम बता दें, क्योंकि उन्होंने यहाँ पर ई के Y C, land seeding, Aadhaar seeding ये नहीं कराए होंगे, जिसकी वजह से उनको आपकी बार PM Kisan Samman Nidhi योजना की पंद्रहवीं instalment का पैसा नहीं दिया जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फाइनली PM Kisan Samman Nidhi योजना की जो किस्त है वो किसानों के बैंक खाते में आने की संभावना है। यानी आठ करोड़ किसान भाइयों को पैसा मिलेगा। सोलह हजार रुपये की जो राशि है वो सीधे डीबीटी के माध्यम से किसानों के बैंक खाते में ट्रांसफ़र कर दी जाएगी। दो दिवसीय Pm Kisan Samman Nidhi सम्मेलन में जो है वो किसानों को, यानी जो किसान भाई है उनके बैंक खाते में सीधा पैसा जो है वो ट्रांसफ़र कर दिया गया है। तो आपके लिए अगर आप भी किसान हैं और आपको पैसा नहीं मिला है तो आप हमें कमेंट्स भी कर सकते हैं, जिससे आपकी हम यहाँ पर हेल्प भी करने के लिए तैयार है। जो कि समस्या रहेगी उसका समाधान भी करें।
KisanSammanNidhi से सीधा पैसा किसान के बैंक खाते में भेज रही है। इससे छोटे से छोटा किसान भी लाभान्वित हो रहा है। अभी तक इसके तहत आपको आंकड़ा याद रखना चाहिए, सवा दो लाख करोड़ रुपए। कितने? सवा दो लाख करोड़ रुपए। कितने? सवा दो लाख करोड़ रुपए किसानों के खाते में जमा हो चुके हैं, और वो भी करीब करीब 11 करोड़ किसान इस स्कीम के लाभार्थी हैं।
किसान भाइयों, जैसा कि आपने अभी सुना, हमारे देश के प्रधानमंत्री जी ने यहाँ पे साफ-साफ लफ्जों में बताया आपको कि सवा दो लाख करोड़ रुपए जो है वो PM Kisan Samman Nidhi यानी जो किसान भाई हैं उनके अकाउंट में जा चुके हैं। यानी किसान भाइयों, आपके लिए बिग अपडेट PM Kisan Samman Nidhi योजना में, यानी करोड़ों किसान भाइयों की जो इंतज़ार यहाँ पर जो कर रहे हैं PM Kisan Samman Nidhi Yojana की 15वीं instalment का, तो वो इंतज़ार अब किसान भाइयों ख़त्म हो गया है। हम आज आपको सब कुछ यहाँ पर बताने वाले हैं कि आपको PM Kisan Samman Nidhi Yojana की 15वीं instalment का पैसा कब रिसीव होगा, सारा कुछ हम आपको यहाँ पर बताएंगे। आप हमारे साथ में बिल्कुल बने रहिएगा। PM Kisan Samman Nidhi Yojana का जो पैसा है कितने किसानों को यहाँ पर मिलने वाला है, काफ़ी बड़ा जो बड़ा सवाल है यहाँ पर आता है किसान भाइयों के लिए कि जो पैसा है यानी हमें कब तक मिलेगा, वो भी हम आपको यहाँ पर बताएंगे। और यहाँ पर मैं आपको सबसे बड़ी बात ये बता दूँ कि PM Kisan Samman Nidhi Yojana में कई अपडेट यहाँ पर आ चुके हैं। जिन किसान भाइयों के फॉर्म में, अ, फर्स्ट instalment का जो स्टॉप में दिखा रहा है तो उनके लिए भी यहाँ पे बड़ा अपडेट है। जैसे आप अपना स्टेट को चेक करते होंगे तो यहाँ पर आपको स्टॉप बाय स्टेट कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको देखने को मिलता होगा। तो इन किसान भाइयों के लिए भी यहाँ पर गुड न्यूज़ है। और यहाँ पे हम बात करते हैं जिन किसान भाइयों की आधार सीडिंग पेंडिंग में थी तो उन किसान भाइयों के लिए भी बड़ा अपडेट आ गया है। अगर उन्होंने जल्द से जल्द जाकर अपना अकाउंट ओपन करा लें, अगर ओपन नहीं कराते हैं तो आपको यहाँ पर PM Kisan Samman Nidhi Yojana की जो किस्त है उसका पैसा नहीं मिलेगा, तो वो भी हम आपको यहाँ पर बताएंगे। और instalment का पैसा कब आपको मिलेगा वो भी हम आपको यहाँ पर बताएंगे। आप हमारे साथ में बने रहिएगा। यहाँ पर PM Kisan Samman Nidhi Yojana में काफ़ी बड़े-बड़े अपडेट भी आ रहे हैं, जिससे किसानों को काफ़ी सारा बेनिफिट होने वाला है। और जिससे किसानों को अब की बार जो है 2000 रुपये मिलते थे PM Kisan Samman Nidhi Yojana की, तो यहाँ पर एक वीडियो में श्री नरेंद्र सिंह मोदी जी ने, यानी जो हमारे देश के प्रधानमंत्री जी हैं, उन्होंने साफ-साफ आपको बता दिया है कि अब की बार महाराष्ट्र जो सरकार है वहाँ पे आपको, अ, 12,000 रुपये जो है वो यहाँ पर मिलेंगे। यानी अब की जो किस्त है जो रिलीज यहाँ पर होगी तो वो 4,000 रुपये की रिलीज होगी। तो ऐसा माना जाता है कि आपको मैं बता दूं कि पूरी इंडिया में, हमारी जो इंडिया है और जितनी भी यहाँ पे स्टेटें हैं सारी स्टेटों में भी होने की संभावना है। फिलहाल यहाँ पर हम आपको बता दें कि महाराष्ट्र सरकार ने इसकी घोषणा कर दी गई है और स्टेटों की अभी कंफर्म नहीं हुई है। जैसे ही कंफर्म होगी हम उस पर भी आपको बता देंगे कि कब तक आपको भी 4000 रुपये मिलेंगे। तो यहाँ पर है ना किसान भाइयों बड़ा अपडेट। और मैं आपको बताता हूँ कि काफ़ी बड़े-बड़े अपडेट यहाँ पर आ गए हैं और जिससे PM Kisan Samman Nidhi Yojana की 15वीं instalment का भी अपडेट यहाँ पर आ गया है, वो भी हम आपको यहाँ पर बताएंगे। वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, नहीं तो आपकी समझ में नहीं आएगा कि पैसा आपको कब मिलने वाला है, वो भी हम आपको यहाँ पर बताएंगे। वैसे तो यहाँ पर हम आपको बता दें काफ़ी सारे किसान भाई ऐसे हैं जिनको काफ़ी समय से किस्त का पैसा नहीं मिल रहा है, यानी उन्होंने रजिस्ट्रेशन 2019 में किया था, फिर भी उनको PM Kisan Samman Nidhi Yojana का पैसा नहीं मिल रहा है। तो उन किसान भाइयों के लिए भी यहाँ पे गुड न्यूज है।
वहाँ पे भी उन किसान भाइयों को पैसा मिलने की पूरी पूरी संभावना है PM Kisan Samman Nidhi Yojana में। यानी जो 15वीं instalment का पैसा आएगा तो किसान भाइयों आपके लिए बल्ले बल्ले यहाँ पर होने वाली है, क्योंकि सभी किसान भाइयों को अब की बार PM Kisan Samman Nidhi Yojana की 15वीं किस्त का पैसा मिलेगा और उसके साथ में जो पैसा रुक गया था, जो रुका हुआ किस्त का पैसा है, भले ही आपका एक instalment के बाद कोई भी instalment का पैसा नहीं मिला है या फिर आपको एक भी instalment का पैसा नहीं मिला है, तो ऐसे में आपकी बार जो है PM Kisan Samman Nidhi Yojana की सारी किस्त के पैसे आपके बैंक खाते में transfer कर दिए जाएंगे। आपको परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आपको अपना स्टेटस को चेक करते रहना है और चेक करने के साथ साथ अपनी स्टेट को भी देखते रहना है। और जिन किसान भाइयों के PM Kisan Samman Nidhi Yojana में लैंड सीडिंग की प्रॉब्लम है तो उन किसान भाइयों के लिए भी बड़ा अपडेट यहाँ पर आ चुका है, क्योंकि वो किसान भाई अपनी लैंड सीडिंग को सही करवा सके हैं, तो जिससे उनका स्टेट में अब साफ-साफ दिखाई दे रहा है कि उनकी जो लैंड सीडिंग है वो अब यस भी हो गई है, यानी आधार सीडिंग भी यस है, लैंड सीडिंग भी यस है और ई के वाई सी भी उन्होंने यहाँ पर करा रखी है। बात यहाँ पर आती है कि एफ टी ओ क्या मतलब है और इसको नो और यस में क्या फ़र्क पड़ता है, हम आपको इसके बारे में भी यहाँ पर बताएंगे। अगर आपका एफ टी ओ नो आ रहा है तो आपको बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वहाँ पे आपको देख लेना है, एक रीजन का ऑप्शन भी दिया गया है, उसमें कुछ लिखा हुआ आ रहा है तब तो आपको पैसा नहीं मिलेगा, और कुछ भी नहीं आ रहा है तो समझ लीजिएगा आपको सारी किस्त का पैसा मिलेगा। यानी जो भी किस्त का पैसा आपको रुका हुआ है, अगर आपकी एक instalment का भी पैसा नहीं आया है तो अब की बार आपको एक से पंद्रह यानी तीस हज़ार रुपये जो है वो आपके बैंक खाते में transfer होने की पूरी पूरी संभावना है। बिल्कुल भी आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है आपको एक भी किस्त का, क्योंकि काफ़ी सारे किसान भाई यहाँ पर एक मीडिया रिपोर्ट के अनुसार, और मैंने यहाँ पे ऑडिट भी किया था जिसमें जाकर देखा है तो करोड़ों किसान भाई ऐसे हैं जिनको रजिस्ट्रेशन करवाने के बाद एक भी किस्त का पैसा नहीं मिला है। तो उन किसान भाइयों के लिए भी गुड न्यूज़ है, क्योंकि अब की बार उनको भी यहाँ पर पैसा मिलेगा। लाइव प्रूफ के साथ में हम आपको यहाँ पे सब कुछ दिखाएंगे भी और बताएंगे भी, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। PM Kisan Samman Nidhi Yojana में अब अपडेट पे अपडेट, अपडेट पे अपडेट आपको मिलते रहेंगे, जिससे किसानों को काफ़ी सारा बेनिफिट भी होगा और यहाँ पे किस्त का पैसा भी मिलेगा, जिसमें चार हज़ार रुपये की रकम अगर अब की बार आती है तो ऐसे में PM Kisan Samman Nidhi Yojana के किसानों को बत्तीस हज़ार रुपये का प्रॉफिट होगा। जिन किसान भाइयों को एक भी instalment का पैसा नहीं मिला है तो समझ जाइएगा पंद्रह दूनी तीस और दो हज़ार और होते हैं तो थर्टी टू थाउजेंड रुपीज़ यानी किसानों के बैंक खाते में सीधे transfer हो जाएंगे और आप उनको निकाल सकते हैं।
तो है ना, काफ़ी बड़ा अपडेट यहाँ पर आ गया है। और मैं आपको काफ़ी सारे अपडेटों के बारे में भी और भी बता देता हूँ। जैसे कि काफ़ी सारे किसान भाइयों, करोड़ों किसान भाइयों के मेरे पास कमेंट्स भी आए हैं कि सर PM Kisan Samman Nidhi Yojana की 15वीं instalment का पैसा कब मिलेगा। तो उसके बारे में मैं आपको यहाँ पर बता दूँ कि PM Kisan Samman Nidhi Yojana की जो किस्त है वो जारी होगी। तो देखिएगा, अक्टूबर निकल चुकी है, तो अभी तो आपको पैसा मिला नहीं है। मैं आपको यहाँ पे बता दूँ, दिवाली से पहले पहले जो है वो आपको PM Kisan Samman Nidhi Yojana की जो 15वीं किस्त है उसका पैसा आने की संभावना है। वैसे हम आपको यहाँ पर बता दें, अभी ऑफिशियल की बात करें तो अभी कोई भी यहाँ पर घोषणा नहीं हुई है जिसमें बताया गया हो कि PM Kisan Samman Nidhi Yojana का जो पैसा है वो इस दिन रिलीज होगा। ठीक है, तो एक अनुमान है कि दिवाली से पहले पहले हमारे देश के प्रधानमंत्री जी जो है वो यहाँ पर पैसा transfer करेंगे और किसानों के बैंक खाते में सीधे डीबीटी के माध्यम से पहुँच जाएगा। तो अब की बार बिल्कुल परेशान होने की और घबराने की ज़रूरत नहीं है। जैसे यहाँ पर 13वीं instalment और 14वीं instalment का पैसा यहाँ पर रिलीज़ किया गया था 27 जुलाई 2023 को, तो वहाँ पे 8.5 करोड़ किसान भाइयों को पैसा मिला था। तो अब की बार ऐसा नहीं होगा, क्योंकि अब की बार सरकार ने काफ़ी सारा जोर दिया है और किसानों की जो भी समस्या थी उन समस्याओं को सही कर दिया है, जिससे किसानों को अब की बार PM Kisan Samman Nidhi Yojana की सारी राशि जो भी है वो यहाँ पर मिल जाएगी। बिल्कुल परेशान मत होइएगा, क्योंकि आपके ग्राम में भी आपको पता होगा अधिकारी आए होंगे जिन्होंने आपके फॉर्म का संशोधन किया होगा, जिससे आपको ना ही कोई प्रॉब्लम रहेगी ना कोई दिक्कत आएगी। किसी प्रकार की अब की बार परेशानी नहीं आने की संभावना है, जिससे किसानों को PM Kisan Samman Nidhi Yojana के सारी instalment के पैसे उनके बैंक खाते में transfer कर दिए जाएंगे, जिससे किसानों को काफ़ी सारा बेनिफिट यहाँ पर हो जाएगा। जैसे में किसानों का कुछ पैसा रुका हुआ है तो वो भी उनको एक साथ पैसा मिल जाएगा। तो किसान भाइयों।